अगर आप अपने हेयर्स की प्रॉब्लम के लिए balo ko lamba, ghana और मजबूत बनाने के लिए रेमेडी बहुत सारी यूज़ कर चुकी हैं, हंड्रेड परसेंट यकीन मानिए यह आपके लिए लास्ट रेमेडी होगी, क्योंकि इस रेमेडी को बस दो मिनट के लिए आप दो दिन यूज़ करके देखिए, आपको अपने बालों पर फ़र्क अपने आप महसूस होने लगेगा। बाल घने होंगे, तेज़ी से लंबे होंगे और बालों के झड़ने की समस्या भी आपकी हंड्रेड परसेंट ख़त्म होगी। इस रेमेडी को यूज़ करने के मैं दो तरीके और भी बता रही हूँ। इन तीनों तरीकों में से जो भी आपको इजी लगता है आप उस तरीके से इस रेमेडी को ज़रूर यूज़ करके देखिएगा।
नमस्कार, मैं हूं पुष्पा शर्मा, आप देख रहे Asan Gharelu Upay।
और क्या हालचाल है, देर की इस बात की, चलिए देखते हैं कुछ नया सा करते हैं कुछ काम की बातें। इस रेमेडी को तैयार करने के लिए मैंने यहाँ पर लिया हुआ है हरा प्याज। इस समय हरे प्याज का मौसम है तो बहुत ज़्यादा आपको इससे बेनिफिट मिलते हैं, क्योंकि इसमें सल्फर की मात्रा काफ़ी होती है, जो बालों के प्रॉब्लम को दूर करने के साथ साथ बालों को घना भी करता है और बालों को लंबा करता है। प्याज के बस इस हरे हरी पत्तियों का ही मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो इस प्याज को दूसरी रेसिपी में यूज कर सकती हैं, बस पत्तियों का ही आपको यहाँ पर यूज़ करना है। और इन पत्तियों को मैं छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेती हूँ। अगर ऐसी वीडियो आपको देखना पसंद है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं ऐसी वीडियो हमेशा आप लोग को देती रहती हूँ। और वीडियो पसंद आए तो लाइक तो बनता ही है, लाइक जरूर कीजिएगा। यहाँ पर मैंने सिर्फ एक प्याज के पत्तों को लिया है, उसे छोटे टुकड़ों में तैयार कर लिया है। एक बड़े बर्तन में इसे ट्रांसफ़र करना है कि जब इस रेमेडी को आप यूज कर रही हैं दूसरे मौसम में, जब आपको हरे प्याज के पत्ते न मिले तो फिर जो आप प्याज घर में यूज़ करती हैं उसके छिलकों का भी यूज कर सकती हैं। मेथी के बीज आयरन और प्रोटीन का एक बहुत ही अच्छा स्रोत होता है। इसमें फ्लोनाइड्स और सैपोनिन भी होता है, जो बालों के विकास को तेज कर देता है, बालों के झड़ने की समस्या को रोकता है। इसलिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ वन स्पून के करीब मेथी के सीड्स। काली मिर्च में विटामिन बी और सी, पोटेशियम जैसे विटामिन और खनिज मिलते हैं, जो बालों की प्रॉब्लम को दूर करते हैं, बालों में ब्लड सर्कुलेशन को अच्छा कर देते हैं, जिससे हमारे बालों की ग्रोथ तेज हो जाती है। इसलिए मैं यहाँ पे ले रही हूँ दस से बारह काली मिर्च और इसे आपको हल्का सा कूट लेना है, यानी कि सारे ये जो काली मिर्च है ये टूट से जाए, बिल्कुल इस तरह से साबुत आपको काली मिर्च नहीं डालना है। सारी देखिए मैंने काली मिर्च को इस तरह से तोड़ लिया है। काली मिर्च को मैं सारी चीज़ों के साथ ही ऐड कर देती हूँ। एक बहुत ही खास चीज़ वो है coffee powder. Coffee flavonoids antioxidant से भरपूर होता है, जो हमारे बालों में सिल्कीपन लाने और डैमेज हेयर को दूर करके बालों की ग्रोथ को तेज कर देता है। इस रेमेडी में कॉफ़ी पाउडर का यूज करने से ये रेमेडी आपके कम उम्र में हो रहे सफ़ेद बालों की प्रॉब्लम से भी आपको बचा सकता है। और मैं यहाँ पर ले रही हूँ वन स्पून के करीब कॉफ़ी पाउडर। इसमें आपको डालना है एक और आधा यानी डेढ़ ग्लास पानी। इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए।
इसे गैस पर बिल्कुल आपको मीडियम फ्लेम में या फिर लो फ्लेम पे ही बॉईल करना है। तब तक बॉईल करना है जब तक यह कि आपका डेढ़ ग्लास पानी एक ग्लास न रह जाए। आप देखिएगा धीरे धीरे इसका कलर भी चेंज होगा क्योंकि मैंने इसमें कॉफ़ी पाउडर का यूज किया है, जो आपके वाइट बालों के लिए भी बहुत बहुत ही बेनिफिशियल होगा। इस रेमेडी को आप तीन से चार बार यूज़ करने के लिए बनाकर स्टोर कर सकती हैं। इस स्पून की हेल्प से आप इन सारी चीज़ों को बीच-बीच में चलाते रहिए ताकि सारी चीज़ें ऊपर नीचे हो जाए। अब गैस को ऑफ कर दीजिए जब आपका ये पानी बिल्कुल वन ग्लास हो गया है। गैस को ऑफ करने के बाद इस रेमेडी को बिल्कुल अच्छे से ठंडा कर लीजिए। ठंडा होने के बाद ये देखिए इसका कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है। ये बालों के ग्रोथ के लिए काफ़ी बेस्ट है, आप एक बार यूज़ करके तो देखिएगा। ये देखिए इसको ठंडा करने के बाद इस तरीके से आपको इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मसल देना है, यानी सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर देना है और ये सारे चीज़ों का जो अर्क है वो सारा इस पानी में आ जाएगा। इसे छान लीजिए, चाहे आप छलनी के हेल्प से या किसी पतले जालीदार कपड़े के हेल्प से। मैं तीसरे तरीके में बताऊंगी कि सिर्फ इसे दो मिनट के लिए आप किस तरीके से अपने बालों पर यूज़ करके बालों की ग्रोथ को तेज कर सकती हैं। लेकिन पहले देख लेते हैं वो दो और तरीके जिस तरीके से आप इसे यूज कर सकती हैं। तो फर्स्ट तरीका है कि बस डायरेक्ट आपको इसे स्प्रे बॉटल के हेल्प से या फिर कॉटन के हेल्प से अपने पूरे बालों पर अच्छी तरह से अप्लाई करना है वन आवर के लिए। वन आवर के बाद आप नॉर्मल पानी से अपने बालों को वॉश कर लीजिए। इसे दो से तीन बार अपने बालों पर सप्ताह में ज़रूर यूज़ कीजिएगा, रिजल्ट अपने आप मिलने लगेगा आपको। फिर सेकंड तरीका क्या है, अगर आप अपने बालों के लिए हेयर पैक तैयार करना चाहती हैं तो अपने बालों के अकॉर्डिंग आप ले लें सिकाकाई पाउडर। आप सिकाकाई का पाउडर घर में भी तैयार कर सकती हैं, मैंने आप लोगों के साथ वीडियो पहले शेयर किया है, या चाहे तो आप मार्केट से भी सिकाकाई पाउडर ले सकती हैं। ये सिकाकाई का पाउडर का जो पैक आप तैयार करेंगे, इसी पावरफुल वाटर को आपको इसमें मिक्स करना है जितने आपको ज़रूरत हो, और अच्छा से एक थिक सा पेस्ट तैयार कर लीजिए। पूरे बालों पर वन आवर के लिए अप्लाई कीजिए। सप्ताह में एक से दो बार ज़रूर अपने बालों पर इस पैक को यूज़ कीजिएगा और अपने बालों को आप वन आवर के बाद शैम्पू से या फिर नॉर्मल पानी से वॉश कर सकती हैं। अगर हेयर ग्रोथ के लिए आप कोई वेस्ट शैम्पू का यूज़ करना चाहती हैं तो मैं लिंक इसका दे दूंगी डिस्क्रिप्शन में, आप वहां से जाके परचेस कर सकती हैं। आइए देखते हैं वो तीसरा तरीका क्या है जिसमें सिर्फ दो मिनट के लिए अपने बालों पर इसे यूज़ करना है। तो जो भी शैम्पू अपने बालों पर आप यूज़ करती हैं उसे इसमें आप मिक्स कर लीजिए जितना आपके बालों की ज़रूरत हो, और अच्छी तरह से मिक्स करके अपने बालों पर इसे अप्लाई कीजिए। सप्ताह में दो बार आप इससे अपने बालों को वॉश कीजिए, उसके बाद रिजल्ट देखिएगा कि कितने आश्चर्यजनक मिलेंगे। तो है ना मैजिकल, बिल्कुल कमाल की ये रेमेडी, आप एक बार यूज़ करके ज़रूर देखिएगा, आपके सारे बालों की प्रॉब्लम दूर करके बालों की ग्रोथ तेज हंड्रेड परसेंट होगी। तो कैसी लगी ये वीडियो कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो मैं मिलती हूँ जल्द से जल्द ऐसी वीडियो लेकर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, थैंक यू.